इनके लब रंगी की निठावर्थी के जिसने आमिर कुरेशी हैं ये कहते हैं कि कोट मेरीज करना ये भाग के शादी करना ये इस तरह निका हो जाएगा ये नहीं हो जाएगा भागतर मतलब क्या भागते भागते निका होगा काजी साथ को लेके या फिर काजी साथ के पास भाग के जाए जाएगा बहराल ये के कोट मेरीज करना और शादी की जो शराइत हैं यानि दो मर्द गवाहों के मौजूदगी में जो मुसल्मान और आकिल बालिग भी हो एक मजलिस में भी हो उनकी मौजूदगी में इजाव कुबूल अगर किया जाएगा शराइ महर के साथ तो ऐसी सूरत में निका तो करार पाया जाएगा यानि शरीयत में इसको निका कहा जाएगा कि शादी हो जाएगी जाहे हैं वह कोट मेरी जो हो या खुद लड़का ललकी किसी काजी के पास इमाम के पास जाके इस और यह नहीं तो यह उर्फ आम में लोग समझते ही है कि यह ठीक है या नहीं ठीक और जबात जवाब की मुझे जरूरत नहीं और उन्होंने ने फैसला किया कि शादी तो हमारी हो नहीं सकती क्योंकि हम में फर्क बहुत है अच्छा यह जो खुद निगा करने वाला है इसमें कुफू का मसला भी है उल्मा ये सुनना से एक मर्तबर राप्ता जरूर इस बारे में करें कि इसमें कभी कुफू का मामला होत होता है तो वली की इजाजद में मुकफ होता है फिर निकल तो ऐसा निक है सी में कि मसायल हो जाए लड़की तरफ से तो उसके अंदर पिर जो है लड़की के वालिद की इजाजद जो मोई वे exhale में हम किसी आलिम सांड़ से भी रूब भी राप्ता करें तो फिर इसने अनि लड़की ने और रानी ने जो शहजादी थी महल की और घुलाम के साथ भागने का फैसल है कि चलो हम आज आ रात को उट पकड़ेंगे एक उस पर बैठके हम जो अपनी सरत से पार निकल जाएंगे और बाहर जाकर जो आपनी कर लेंगे क्योंकि यहां हमारी शादी नहीं हो सक क्रोस उसको करना था उटो को तो वो दोनों उट चलते गए चलते गए चलते गए लड़के का उट पानी में जाकर वो बैठ गया यानि वह आगे नहीं बढ़ा वह बकाएदब बैठ ही गया पानी देखके उसने बहुत उठानी की कोशिश की लेकिन वो नहीं उठा तो जादत इसके अंदर आ गए चलो कोशिश करो उठाओ तो चलो जब लड़के न ये बात सुनी तो उसने उट को बड़ी मुश्किल से उठाए और वापस महल की तरफ आ गया और यानि वो उतने भागने से मना कर दिया कि मैं भाग के शादी नहीं करूंगा पुछा गया कि वोही इसकी उलाद ने भी आगे चलके किया, वोही ताफुरात इसमें आए तो अगर हम आज भाग कर शादी कर लेंगे, कल को हम भी नाना नानी बनेंगे, तो खुदानाखासता कल को हमारी उलाद भी अगर यही करेगी और यही जिनस आगे तक जाते हैं, यहीं सागे तक को देखकर अल्ला तबरक बताला नों के दिल को फेरा कि वो वापस मेहल की तरफ वापस पलटाए तो अब यह के निका खुद जाकर कर लेना मामला यह है अब बहुत सारे लोग पूशते हैं कि इसमें पसंद की शादी है लव मेरिज के लिए अगर वाली देन राजी हो जाए यानि आपका कहीं मतालबा है कि मुझे फलाश घर में शादी करनी है और वाली देन अगर इस बात को परख लेते हैं कि वो घराना ठीक है यानि ऐसा शराबी जुआरी होगा चोरोगा नहीं है या अगर लड़की की तरफ से तो ऐसा नहीं है कि हमारे जूड का भी है खांद लड़की मतालबा किया कि मेरे को फुला शक्स से शादी करनी अब वाली देन या जानते है तहकीक है लाके कंदर के ये शकस कमाता ही नहीं है कारोबार करता ही नहीं है और इसी तरह अवारा भूंता है तो जाहिर एकि सिरफ महां पर बच्चे की फर्माईश नहीं देखि 자신 जाती वालीदें आगे कभी सोचते हैं और सोचने की बिना पर ही लिक्तर का मना करता है और अगर कहीं ऐसा मामला होता है, अगर अपनी बात को उनके रखना चाहिए कि फलाँ घर के अंदर रिष्टा हो तो ठीक अगर वो राजी खुशी राजी हो जाएं तो ठीक हैं अगर वो इंकार करें कि नहीं वो खांदान ठीक नहीं लड़का ठीक नहीं लड़की ठीक नहीं या बद चलन लोग हैं या वाली देन मना नहीं करते हैं लेकिन बाज के फिर भी मना करते हैं अब उनकी जाती मामला रहता है कि वो आखिर ऐसा क्यों करते हैं या अपनी अना में करते हैं या अपनी शान और शौकत की वे से करते हैं वो एक दूसरी बात है लेकिन बहराल मरह से में लेके काम कर लिया है ठीक है हो जाता है ठीक है अगर इजदार घर पाएंगे तो वाली देन कर ही देना इनको अगर उनको लगेगा कि हाँ ठीक हमें भी करनी और वो लड़का या लड़की भी ठीक है कोई ऐसा बदगिरदारी वाली बात भी नहीं है तो कर देंगे नहीं करें तो ठीक है बैहरा लिए लिए अगर निका किया जाएका और निकाह की शरायित पाहि जाएंगे चाहें लोग भneg abs пока करें ठीक है लिकिन ये आमल के लिए मैंने हकायद बयाद गर दिया अब उससे अंदाजह लगा लें कि कि ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए क्यों कि फिर ये समाज में एक दाग हमेशा कि ली लग जाता है कि भाग कर शादी की ए फलाने और यह आगे तक चलता है फिर यह खुदाना खासता क्या आगे नसलों में भी कनवर्डु हालक इसा ज़रूरी नहीं कि जो वालीद ने करें रहे हैं जो उलाद ने किया हो वह अगे की अज़ाद करें आगे सा लाजिम नहीं है लेकिन ये कि ऐसा उमोमन हो ही जाता है कि दुनिया आमाल की खेती है हाज ऐसा करेंगे और वैसा ही यहाँ पर भुखतेंगे